हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम आपको ज़मीन का सीमांकन के लिए ऑनलाइन Apply कैसे करते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपनी ज़मीन या किसी अन्य व्यक्ति की ज़मीन का सीमांकन यानी नपवाने के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे, इसकी क्या प्रोसेस रहेगी, साथ ही इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट रहेंगे, इसकी समस्त जानकारी आज की इस वीडियो में बताएंगे, जिसमें आप स्टेप बाय स्टेप करके अपना आवेदन ऑनलाइन फिल कर पाएंगे और सीमांकन के लिए Apply कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं लेते हैं। सबसे पहले आपको RCMS पोर्टल पर आ जाना है, जिसकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जिससे आप डायरेक्टली यहाँ पर इस पेज पर आ जाएंगे। इस पेज पर आने के बाद आपको नॉर्मली इस थ्री लाइन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद जो आवेदन वाला ऑप्शन दिखेगा इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप आवेदन वाले पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे एक सीमांकन का एक ऑप्शन रहेगा, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सीमांकन वाले पर करेंगे तो यहाँ पर आपको एट स्टेप में आपको आपका ऑनलाइन फॉर्म फिल होगा, जिसमें आपका फर्स्ट स्टेप में जो रहेगा वो आपको जिस भी भूमि की आपको सीमांकन करना है उसके खसरा की pdf बना लेनी है और उसी भूमि की नक्शे की भी pdf आपको बना लेनी है। पहचान के लिए आपको इनमें से Aadhaar card, driving licence, voter ID, passport या Pan Card, इनमें से कोई एक की pdf बना लेनी है। जब आपके ये सभी डॉक्यूमेंट तैयार हो जाएं यानी pdf बन जाए तो आपको इस आगे बढ़े पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका जो सेकंड स्टेप है वो चालू हो जाएगा। यहाँ पर आपको देख लेना है कृषि। अब आपको वह ज़मीन चॉइस करनी है जहाँ पर आपका आपकी ज़मीन है, यानी ज़िले किस ज़िले में है, जो भी आपका ज़िला है वो आपको चॉइस कर लेना है, जो भी आपकी तहसील है वो आपको चॉइस कर लेनी है, जिस भी ग्राम में रहता है वो ग्राम आपको चॉइस कर लेना है और जो आपका न्यायालय रहेगा वो आपको चॉइस कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर खसरा चॉइस कर लेना है, जिस भी खसरे की आपको सीमांकन कराना है, ठीक है। इस प्रकार से हम वन बाई वन करके सभी को चयन कर लेंगे और चयन वाले क्लिक पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। अगर आप एक से अधिक खसरे का सीमांकन कराना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर चॉइस करते जाना है और एक से अधिक पर क्लिक कर देना है, जो भी आपके खसरे नंबर हैं, ठीक है, और चयन पर क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको जो है सभी जो खसरे यहाँ पर आपको यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपका क्षेत्रफल, सीमांकन, आप इनमें से एक भी आपको एक ऑप्शन मिलता है कि अगर आप किसी अन्य खसरे का सीमांकन नहीं करना चाहते हैं तो नहीं पर भी क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको खातेदार का नाम आ जाएगा, जो भी उसका खातेदार रहेगा, ठीक है।
ठीक, इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है और आगे बढ़े वाले पर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपको जो है ज़मीन आपकी चॉइस हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको आवेदक की जानकारी भरना है, यानी प्रथम नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम, पता चॉइस कर लेना है। रिलेशनशिप यानी आवेदक के जो माता पिता हैं उनमें से आपका रिलेशन क्या है और नाम यहाँ पर लिख लेना है। जैसे कि यहाँ पर पुत्र है या पुत्री, यानी अगर पुत्र हैं तो यहाँ पर चॉइस कर लेना है। यहाँ पर पिता का नाम आ जाएगा, लिंग आ जाएगा, यहाँ पर उम्र क्या है और वर्ग चॉइस कर लेना है। सामान्य यानी जनरल है, S C, S T, O B C, जो भी आपकी कैटेगरी लगती है वो आपको चॉइस कर लेनी है। यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर आ जाएगा, ईमेल, अभिभावक का नाम अगर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। इसके बाद आप सिंपली इसको जोड़े पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद अनावेदक की जानकारी जो कि ऑटोमेटिक आ जाएगी और यहाँ पर आपको आगे बढ़े वाले पर क्लिक कर देना है। जैसे आप आगे बढ़े कहेंगे तो आपका स्टेप फोर स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आपको जो भी खसरा नंबर रहता है उस खसरे नंबर की पूर्व दिशा में किसकी ज़मीन है ये आपको रखना है, किसके नाम ज़मीन है वो, माता पिता का क्या नाम है वो लिखना है आपको। इसके बाद उसका पता लिखना है, मोबाइल नंबर आदि आपको डाल देना है। इसके बाद नेक्स्ट में रहेगा पश्चिम। पश्चिम दिशा में यहाँ पर संख्या आ जाएगी, यानी पहले ऑप्शन में आपका खसरा नंबर, दूसरे ऑप्शन में आपका धारक का नाम यानी कि किसके नाम ज़मीन है उसके माता पिता का नाम और एड्रेस। ये चीज़ें आपको वन बाई वन करके आपको फिल कर लेनी है। अब यहाँ पर बात आती है कि हम अपने चारों तरफ की सीमा का कैसे जानकारी लें। तो आप नॉर्मली अपना नक्शा को डाउनलोड कर लें, इसका प्रिंट निकाल के जहाँ भी आपकी ज़मीन रहती है वहाँ पर आप दिशा सूचक के द्वारा जान पाएंगे कि आपके उत्तर पूर्व पश्चिम में किसकी ज़मीन है। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर सारी चीज़ें जो चॉइस कर लेने के बाद, यानी कि आपको प्रत्येक खसरे का ध्यान रखना है कि यहाँ पर खसरा आएगा पहला, दूसरा, ठीक है, थ्री वन अप अपॉन वन, ये आपको खसरा नंबर दिख जाएगा। इस प्रकार से आपको सभी खसरा नंबर की चतुर्थ सीमा के बारे में यहाँ पर जानकारी फिल कर देनी है। फिल करने के बाद आपको सिंपली आगे बढ़े पर क्लिक कर देना है। जो फिफ्थ स्टेप रहेगा, यहाँ पर आपको वकील की जानकारी फिलअप करनी है। अगर आप वकील की जानकारी जोड़ना चाहते हैं तो हाँ करके करेंगे, और अधिवक्ता का नाम, बार काउंसिल क्रमांक, मोबाइल नंबर, ईमेल और न्यायालय में पेशी दिनांक, यानी किस तारीख को आप अपनी पेशी लेना चाहते हैं। अगर नहीं जोड़ना चाहते हैं तो नहीं पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सिंपली अपने न्यायालय यानी पेशी दिनांक को चॉइस कर लेना कि किस दिन आप तहसील कार्यालय में उपस्थित होंगे।
इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन रहेगा, क्या सीमा चिन्हों का निर्माण स्वयं के खर्चे एवं स्वयं से करना चाहते हैं, यानी कि जो भी सीमा के चिन्ह हैं यहाँ पर आपको स्वयं के लगाना है, यानी अपने पैसों के, तो हाँ करेंगे, अगर नहीं तो नहीं पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको सिंपली आगे बढ़े पर क्लिक कर देना है। छठवां जो स्टेप है, यहाँ पर आपको फ़ीस फिलअप करनी है कि आप जो फीस है ऑनलाइन फिल कर लेना चाहते हैं कि ऑफलाइन। जैसे कि यहाँ पर फीस अलग अलग रहेगी, यहाँ पर आपको फीस की पूरी जानकारी आ जाएगी। जैसे कि फर्स्ट के लिए पचास रुपये, सीमांकन के लिए, सीमा चिन्ह के लिए जीरो, प्रकरण प्रक्रिया शुल्क सौ रुपये, यानी टोटल डेढ़ सौ रुपये। अगर आप अपन अगर आप एक से अधिक खसरों का सीमांकन कराना चाहते हैं तो इसमें आपकी राशि है जो बढ़ जाएगी। यहाँ पर दो ऑप्शन रहते हैं, एक पहला ऑनलाइन का, दूसरा ऑफलाइन का। यानी कि अगर आप ऑफलाइन फिलअप करेंगे तो आपको यहाँ पर चालान बनवाना पड़ेगा राज तहसील कार्यालय से, नहीं तो आप सिंपली ऑनलाइन फिलअप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको दस्तावेज अपलोड करना है। दस्तावेज में आपका वही रहेगा, यहाँ पर चॉइस कर लेना है कि खसरा की पीडीएफ और नक्शे की पीडीएफ और पहचान की पीडीएफ, यहाँ पर वन बाय वन करके आपको चॉइस कर लेना है और साथ में उस दस्तावेज का क्रमांक डाल लेना है। यानी कि अगर खसरा डालते हैं तो उसमें खसरे का नंबर आ जाएगा, आवेदक का नाम और जोड़े पर क्लिक कर देना है। ठीक है, इस प्रकार से आपको जो तीनों चीज़ें आपको यहाँ पर अपलोड कर लेनी है। अपलोड करने के बाद आपको आगे बढ़े पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आवेदक का नाम, फीस आदि ये आपको यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आपको इसका प्रिंट आउट निकाल लेना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको यहाँ पर साइन करके फिर से अपलोड कर लेना है। अपलोड करने के बाद जैसे आप हटते हैं तो आपका जो है आवेदन अपूर्ण में चला जाता है, यानी कि लॉग आउट हो जाता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि जैसे ही आप इसका प्रिंट निकालते हैं, प्रिंट निकालने के बाद इसको पुनः अपलोड करते हैं, या तो आप अपलोड कर देते हैं, अगर किसी अनावश्यक रूप से आप अपने पेज से हट जाते हैं तो आपको इस थ्री लाइन पर क्लिक करना है और आवेदन वाले क्लिक पर आके अपूर्ण आवेदन पूर्ण पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको प्रकरण का चुनाव कर लेना है कि आपका जो है प्रकरण किसका काय का है, नामांतरण का है, बंटवारे का है या सीमांकन का है। आवेदन क्रमांक और मोबाइल नंबर कैप्चर फिल कर लेना और चयन कर लेना है। इसके बाद आप आगे बढ़ पर कर लेंगे तो आपका जो आगे जहाँ से आपने स्टॉप किया था अपने आवेदन वहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही आप साइन करने के बाद अपलोड कर लेते हैं, अपलोड करने के बाद सिक्स स्टेप में आपको पावती रहेगी, उसकी प्रिंट आपको निकाल लेना है। प्रिंट निकालने के बाद आपको आपके फॉर्म का फीडबैक देना है, यानी आपको फाइव स्टार देकर एक्सीलेंट करके सबमिट कर देना है। जैसे ही आप इसका फीडबैक देंगे तो आपका जो है फॉर्म कंप्लीट अप्लाई हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना सीमांकन के लिए अपना या किसी भी अन्य व्यक्ति का फॉर्म जो है अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपको किसी भी प्रकार की अन्य कोई जानकारी चाहिए या कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। अगर आप हमारे ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो आप हमारे नीचे दिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन ग्रुप के द्वारा आप हमारे WhatsApp Group में भी जुड़ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करिएगा और साथ ही अपने फ्रेंड को भी शेयर कीजिए ताकि वह भी इस प्रकार की यूजफुल इन्फॉर्मेशन की जानकारी मिल सके। Thank you for watching.